यहाँ पर हम कुछ प्रश्नों पर बात करेंगे, जैसे यदि n बराबर तीन दिया गया है और इसके लिए आपको एल्केन का सूत्र बनाने दिया जाए, तो जैसा कि हमने सूत्र देखा C N H two N plus two, तो यदि n की जगह तीन करेंगे तो C three H two into three plus two, तो तीन दूनी छः और दो आठ, तो सी थ्री एच एट। तो ये जो एल्केन होगा इसका नाम होगा प्रोपेन, क्योंकि कार्बन परमाणु की संख्या यदि तीन होती है और इसमें यदि एन लगा दिया जाए तो इसका जो नाम होगा इस प्रकार के एल्केन का वह प्रोपेन होगा। तो प्रोप धन एन करके प्रोपेन इसका नाम पड़ा। तो नेक्स्ट एक और क्वेश्चन हम देखते हैं कि यदि C H three, C H two, C H two, C H two, C H three को संघनित रूप में लिखने के लिए दिया जाए, तो जैसा कि हमने सीखा कि इतने लंबे एक जैसे यदि हमें, अ, सी एच टू दिखाई देते हैं तो इसे हम कैसे संघनित रूप में लिख सकते हैं। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि सी एच टू की संख्या तीन है और दोनों एंड पर एक एक सी एच थ्री है, तो बीच में हम सी एच टू को होल थ्री कर सकते हैं, यानी सी एच थ्री फिर C H two whole three कर देंगे, पादांक के रूप में, ब्रैकेट के बाहर पादांक के रूप में हमने तीन लिख दिया और इधर भी सी एच थ्री। तो कुल कार्बन परमाणु की संख्या यहाँ पाँच है। यह पेंटेन है जिसे हम संघनित रूप में लिख सकते हैं C H three C H two whole three C H three. अगला जो प्रश्न है सी सेवन एच सिक्सटीन के लिए जो सूत्र होगा या उसे जब हम अनुलग्न और उसका जो मूल भाग है उसे अलग करके लिखना होगा तो हम कैसे लिखेंगे। जैसा कि कार्बन परमाणु की संख्या को देखकर हम ये कह सकते हैं कि यह हेप्ट है, यानी कार्बन परमाणु की संख्या यहाँ सात है तो सी सेवन एच सिक्सटीन हो गया। तो हेप्ट इसका मूल भाग हो गया कार्बन परमाणु की संख्या के आधार पर, और एन जो है वह इसका अनुलग्न हो गया, तो हेप्ट धन एन इसका नाम हो गया हेप्टेन, सी सेवन एच सिक्सटीन, ये हेप्टेन का सूत्र हो गया। इसके बाद हम एल्केन में पाए जाने वाले समावयता के बारे में जानेंगे। तो वास्तव में समावयता शब्द जो है वो हमारे लिए नया है, पहले हम उसके बारे में सीखेंगे। समावयता जहाँ पर हम देखते हैं कि विभिन्न यौगिक जिनके अणुसूत्र समान होंगे लेकिन संरचनात्मक दृष्टि से वो एक दूसरे से अलग होते हैं, तो ये सभी यौगिक एक दूसरे के समावयवी कहे जाते हैं और ये जो घटना है इसे हम समावयता कहते हैं। यानी एक ही अणुसूत्र के कई प्रकार के यौगिक हो सकते हैं जिनके गुण अलग-अलग होंगे, भौतिक गुण, रासायनिक गुण, काफ़ी गुण इसके अलग होंगे, लेकिन केवल और केवल इनका अणुसूत्र जो है वो समान होगा। तो इस प्रकार के यौगिक जहां अणुसूत्र समान हो लेकिन संरचनात्मक सूत्र उनके अलग-अलग हो, ये यौगिक आपस में एक दूसरे के समावयवी कहलाते हैं और ये जो घटना है वह समावयता कहलाती है।
तो जब हमने देखा कि कार्बन की श्रृंखला को जब हम बढ़ाते जाते हैं तो कार्बन से जुड़े हाइड्रोजन और जो मेथिल समूह होते हैं वह एक दूसरे को प्रतिस्थापित करते हैं, यानी कार्बन, अ, से जुड़ा हुआ जो हाइड्रोजन है उसको हटाकर हम मेथिल ज-, समूह जोड़ते जाते हैं और इस प्रकार मेथिल समूह के लगातार जुड़ते जाने से कार्बन की एक लंबी श्रृंखला हमें मिलती है, जिसे हमने हाइड्रोकार्बन के रूप में जाना और इसके ही कई प्रकार हमने देखे। तो अभी हम एल्केन में पाए जाने वाले मुख्य मुख्य जो समावयता हैं उसे हम जानेंगे। तो एल्केन जो है वो मुख्य रूप से शाखित श्रृंखला समावयता भी दर्शाते हैं। जैसे यहाँ पर हम ब्यूटेन को दर्शाते हैं जिसमें चार कार्बन है, तो सी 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 और सभी से हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, तो C H three, C H two, C H two, C H three. ये एक सीधी श्रृंखला हो गई। लेकिन यहाँ पर यदि हम एक मेथिल को अंत में न लगाकर उसे हम बीच वाले कार्बन में लगा दें तो C H three, C H और इस सी से जुड़ा हुआ एक सी एच थ्री हो गया और एंड में फिर से सी एच थ्री हो गया। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि कार्बन परमाणुओं की संख्या कुल संख्या चार ही है दोनों ही सूत्रों में, लेकिन बाद वाला सूत्र जो हमने बनाया उसमें एक मेथिल समूह को एंड से हटाकर बीच वाले कार्बन के एच को हटाकर उसकी जगह पर प्रतिस्थापित कर दिया गया। तो कार्बन की संख्या अभी भी चार है और हाइड्रोजन की संख्या अभी भी दस है, क्योंकि यहाँ भी हम देख रहे हैं जब सीधी श्रृंखला बनी तो भी सी फोर एच टेन है और जब शाखित श्रृंखला बनी तो भी अणुसूत्र सी फोर एच टेन होती है। दोनों में अंतर यह है कि यह हाइड्रोकार्बन एक सीधी श्रृंखला को दर्शाता है और ये जो हाइड्रोकार्बन है वह एक शाखित श्रृंखला को दर्शाता है। इसी तरह से हम दूसरे, अ, एल्केनों की भी संरचना को पढ़ेंगे। जैसे यदि सी फाइव एच ट्वेल्व दिया जाए यानी कि पेंटेन, तो पेंटेन में भी हम देखते हैं कि कार्बन एक सीधी श्रृंखला के रूप में जुड़ी हुई है। पांच कार्बन को आप सीधा बना दीजिए और सभी से हाइड्रोजन को सिंगल बॉन्ड से जोड़ देते हैं। इसी का यदि हम एक दूसरा रूप बनाना चाहें तो एक सी एच थ्री को किसी भी एक कार्बन के एच को हटाकर वहां जोड़ देते हैं, तो ये भी एक शाखित श्रृंखला हो गई। यदि हम उसी सी के एक और एच को हटाकर एक और मेथिल ग्रुप को वहां जोड़ देते हैं तो वहां भी एक शाखित श्रृंखला ही बनेगी, लेकिन और जटिल शाखित श्रृंखला बनेगी। तीनों ही सूत्र में हम देख रहे हैं कि कार्बन की संख्या पाँच ही रहती है, सी फाइव एच ट्वेल्व भी इसका अणुसूत्र है, लेकिन इन तीनों का नाम अलग-अलग होगा, तीनों के गुण बहुत सारे अलग-अलग देखने को मिलते हैं। जैसे यदि हम सीधी श्रृंखला बनाते हैं तो इसका नाम होगा नॉर्मल पेंटेन। यदि हम शाखित श्रृंखला बनाते हैं तो इसका नाम हो सकता है टू मिथाइल ब्यूटेन।
दूसरा जो और एक बनाए हैं, यहाँ पर एक बीच वाले कार्बन जिसमें दूसरे कार्बन पर मेथाइल जुड़ा हुआ है, उसी के एक एच को हटाकर एक और मेथाइल जोड़ने पर उसका नाम हो जाएगा टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन। क्योंकि अब सीधी श्रृंखला में केवल तीन कार्बन जुड़ते हैं और एक बीच वाले कार्बन से दोनों और हम देख रहे हैं मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो तीनों ही यौगिक नाम में अलग-अलग हैं। एक है नॉर्मल पेंटेन, एक टू मिथाइल ब्यूटेन, एक होगा टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन। क्योंकि यहाँ पर हम जब कार्बन की एक लंबी श्रृंखला देखते हैं तो नंबर देना पड़ता है। तो जैसे यहाँ पर हमने दूसरे कार्बन के एक एच को हटाकर मेथिल जोड़ा और उस सीधी श्रृंखला में हम देख रहे हैं कि कुल चार कार्बन है, तो जिस कार्बन को हमने दूसरा नंबर दिया उसी दूसरे नंबर के कार्बन में मिथाइल ग्रुप जुड़े, तो इसका नाम होगा टू, छोटा डैश लगाएंगे, मेथिल, और चूंकि शेष जो कार्बन है सीधी श्रृंखला में वहाँ चार कार्बन दिखाई दे रहे हैं तो ब्यूटेन नाम होगा। और ब्यूटेन इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पर हम सिंगल बॉन्ड यानी कि एल्केन के बारे में, एकल बंध वाले हाइड्रोकार्बन के बारे में पढ़ रहे हैं। इसी का जो अगला एक समावयवी हमने बनाया, यहाँ पर भी हम एक दो तीन यानी सीधी श्रृंखला में हमें तीन नंबर देना है, क्योंकि बीच वाले कार्बन से ऊपर भी एक मिथाइल ग्रुप जुड़ा है, नीचे भी एक मिथाइल ग्रुप जुड़ा है। तो चूंकि दूसरे कार्बन से दो मिथाइल ग्रुप जुड़ा है तो टू कॉमा टू डाई मिथाइल और टोटल कार्बन हो गए तीन, तो टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन इसका नाम होगा। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक जो पेंटेन है वो तीन समावयवी दर्शा सकता है। जब हम श्रृंखला समावयता या शाखित श्रृंखला समावयता की बात करते हैं तो इस स्थिति में सीधी श्रृंखला वाले यौगिक भी बन सकते हैं, शाखित श्रृंखला वाले भी यौगिक बन सकते हैं। सभी का अणुसूत्र समान होगा, लेकिन संरचनात्मक दृष्टि से वो एक दूसरे से अलग-अलग होते हैं। यहाँ पर यदि हम एक ब्यूटेन की बात करते हैं, जैसे C S three, C H, C S three, C S three, दूसरी ओर भी हम देख रहे हैं C S three, C H, C S three, C S three. तो यहाँ पर एक लंबी श्रृंखला हमें सबसे पहले ढूंढनी होती है। तो आवश्यक नहीं है कि लंबी श्रृंखला केवल सीधे में ही हो, ये आवश्यक नहीं है। हमें देखना होता है कि कार्बन आपस में कहाँ तक एक लंबी श्रृंखला से जुड़े होते हैं, वही श्रृंखला सबसे पहले हमें ढूंढना पड़ता है ताकि हम मूल कार्बन की संख्या को पता लगा सकें। जैसे यदि हम यहाँ पहले वाले संरचना में देखते हैं तो यहाँ पर इस तरह से बना हुआ है, यानी कि C S three, C H, C S three, यहाँ भी हमें तीन कार्बन की लंबी श्रृंखला मिली। दूसरी संरचना में भी हम देख रहे हैं C S three, C H, C S three और बीच में सी सी एच से जुड़ा हुआ सी एच थ्री है। तो यहाँ पर हमने सीधी श्रृंखला में ढूंढ लिया कि C S three, C H, C S three, यहाँ भी तीन कार्बन है। जब हम ऐसे देखते हैं तो भी तीन कार्बन है, जब हम सीधा देखते हैं तो भी तीन कार्बन हमें दिखाई देता है। तो इस संरचना से हमें ये ज्ञात हुआ कि इस यौगिक का जो मूल एल्केन है वह तीन कार्बन से बना हुआ है, तो इसका नाम जो मूल एल्केन का नाम होगा वह होगा प्रोपेन। और इसमें जो एक समूह जुड़ रहा है H को हटाकर, उसे हम मेथिल नाम देते हैं, क्योंकि मेथेन में से जब एक H हटाते हैं तो मेथिल बनता है। तो जब हम श्रृंखला के कार्बन परमाणुओं को क्रम से ऐसे अंक देंगे जिसमें शाखित कार्बन को लघुत्तम कम से कम अंक मिले, यानी हम ऐसी श्रृंखला का चयन करेंगे जहां पर हमें प्रतिस्थापित जो समूह है उसको कम से कम अंक देना पड़े। जैसे यहाँ पर यदि हम उदाहरण लें C S three, C H और उससे जुड़ा है सी एस थ्री और ये सी एस थ्री, तो यहाँ पर वन टू थ्री, तो ये एक श्रृंखला हो गई। तो इसमें दूसरे कार्बन पर मिथाइल ग्रुप जुड़ा है, तो इसका नाम क्या होगा, टू मिथाइल, और टू और मेथिल के बीच छोटा सा एक डैश लगाएंगे। यह सभी जो हम नामकरण देख रहे हैं ये एक नियम से होता है कि टू फिर डैश लगा के मेथिल, और चूंकि ये जो मूल एल्केन है वह प्रोपेन है क्योंकि कुल कार्बन परमाणु की संख्या तीन है, तो टू मिथाइल प्रोपेन इसका नाम होगा। वहीं दूसरी ओर हम देख रहे हैं कि C S three, C H, C S three और सी एच से जुड़ा है सी एस थ्री। यहाँ पर हम लंबी श्रृंखला का चयन किए और यहाँ भी हम देख रहे हैं कि ये जो सी एस थ्री है उसको दूसरा नंबर ही मिला, तो इसका नाम भी होगा टू मेथिल प्रोपेन। तो इन दोनों संरचनाओं का तात्पर्य यह है कि इन दोनों संरचनाओं में जो मेथिल समूह है उसको जो न्यूनतम संख्या मिली वह दो मिली, इससे कम नहीं मिल सकता था, दो मिला दोनों ही में, तो इसलिए दोनों ही सूत्र में जो नाम होगा वह टू मिथाइल प्रोपेन ही होता है। और ये जो नामकरण हम देख रहे हैं इसे हम आई यू पी ए सी के द्वारा निर्धारित मानदंडों के आधार पर बना हुआ पाते हैं, क्योंकि ये जो पूरा एक आई यू पी ए सी system है जिसके द्वारा विभिन्न प्रकार के कार्बनिक यौगिक या हाइड्रोकार्बनों का नाम दिया गया है, जिसे पूरे विश्व भर में मान्यता प्राप्त है, एक स्टैंडर्ड है ये। तो International Union of Pure and Applied Chemistry इनके द्वारा दिया गया ये आई यू पी ए सी system है और लगातार इसमें खोज जारी है और लगातार कई यौगिकों का नामकरण इसमें दिया जाता है। और यहाँ पर हम बहुत ही सरलतम एक नियम को हम देख रहे हैं जिसमें ये नाम हम पढ़ रहे हैं कि एल्केन का वास्तव में कैसा नाम होगा, एल्केन के अलग-अलग कार्बन परमाणु यदि होते हैं तो अलग-अलग सदस्यों का नाम क्या होगा, यह सब भी आई यू पी ए सी system के द्वारा ही निर्धारित होता है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ब्यूटेन और टू मिथाइल प्रोपेन, यहाँ पर यदि संरचनात्मक समावयता को देखें तो वास्तव में ये किस प्रकार की समावयता होती है। जैसा हमने देखा butane C S three C H two, C H two, C H three. और दूसरा हमने स्ट्रक्चर देखा टू मिथाइल प्रोपेन का, जिसमें बीच वाले कार्बन से सी एच थ्री जुड़ा हुआ है। तो टोटल कार्बन परमाणु की संख्या यहाँ भी चार है, लेकिन एक जो है वो शाखित श्रृंखला, सीधी श्रृंखला दर्शाता है और एक शाखित श्रृंखला को दर्शा रहा है। तो ये आपस में एक दूसरे के श्रृंखला समावयता होते हैं। ये जो श्रृंखला समावयता है वो क्यों उत्पन्न होती है? क्योंकि कार्बन श्रृंखला में भिन्नता होती है। क्योंकि एक यौगिक में हम देख रहे हैं कि कार्बन सीधा जुड़ा हुआ है, सभी कार्बन एक दूसरे से सीधे रूप में जुड़े हैं। दूसरे ही यौगिक में हम देख रहे हैं कि एक जो कार्बन है वो श्रृंखलाबद्ध तरीके से दूसरे कार्बन से जुड़ा हुआ है। तो कार्बन की श्रृंखला में भिन्नता के कारण श्रृंखला समावयता की उत्पत्ति होती है और ये जो ब्यूटेन है या टू मिथाइल प्रोपेन है, ये आपस में श्रृंखला समावयवी होते हैं और इस घटना को श्रृंखला समावयता के नाम से जाना जाता है। तो अभी जैसे हमने सी फाइव एच ट्वेल्व यानी कि पेंटेन में हमने देखा कि तीन समावयवी होते हैं, एक नॉर्मल पेंटेन होगा, दूसरा होगा टू मिथाइल ब्यूटेन और तीसरा होगा टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन। इन तीनों में भी हम देख रहे हैं कि कार्बन की श्रृंखला में अंतर है। पहले वाले में कार्बन सीधी श्रृंखला में है, दूसरे में शाखित में है, तीसरे में और ज़्यादा शाखित श्रृंखला के रूप में है। तो ये तीनों एक दूसरे के श्रृंखला समावयवी होते हैं और ये भी कार्बन की श्रृंखला में परिवर्तन के कारण ही उत्पन्न होते हैं। अब हम कुछ असंतृप्त हाइड्रोकार्बनों के बारे में जानेंगे। जो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है जिसमें हमने देखा एल्कीन और एल्काइन। तो सबसे पहले हम देखते हैं एल्कीन। तो एल्कीन का जो सामान्य सूत्र है वह दिया गया है सी एन एच टू एन। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि एन जो है वह कार्बन परमाणुओं की संख्या को दर्शाता है। अब हमें ये जानना है कि एल्कीन की शुरुआत जो है वह एथीन से क्यों होती है, मेथीन से क्यों नहीं होती है। यह एक प्रश्न बनता है कि वास्तव में एल्कीन परिवार की जो शुरुआत है वह एथीन से क्यों होती है, मेथीन से क्यों नहीं होती है। तो जब हम इस सूत्र में n बराबर एक करते हैं तो चूंकि सूत्र है C N H two N, तो यदि n बराबर एक करेंगे तो C के नीचे वन आएगा और H के नीचे टू आएगा, तो सी एच टू ही होगा। अब ये सी एच टू जो है ये अकेला एक सी एच टू हो गया जिसमें C और H के बीच सिंगल बॉन्ड है। तो कार्बन में हम देख रहे हैं इधर H और इधर H और ये दोनों तरफ जो है वो खाली है, तो कार्बन की संयोजकता पूर्ण ही नहीं हो पाई। कार्बन की संयोजकता पूर्ण नहीं हुई मतलब यह प्रकृति में उपलब्ध ही नहीं होगा। ऐसा कोई भी यौगिक प्रकृति में उपलब्ध नहीं होगा जहाँ पर कार्बन की संयोजकता जो है वो चार पूरी नहीं होती है, क्योंकि कार्बन एक स्थायी यौगिक तभी बना पाएगा जब वह एक चतुर्संयोजी यौगिक के रूप में रहता है। तो यहाँ सी एच टू जो है वह पूरा अधूरा है क्योंकि कार्बन की संयोजकता यहाँ पूर्ण नहीं हो पा रही है। यही कारण है कि जो एल्कीन परिवार है उसकी शुरुआत जो है वो एथीन से होती है। अब हम इसके सूत्र में आते हैं, एथीन को कैसे बनाएंगे कि एथीन का क्या सूत्र होगा। एथीन या जिसे हम एल्कीन का जो पहला सदस्य है सबसे मुख्य एथीन, एथिलीन भी कहते हैं इसे साधारण रूप में, और आईयूपीएसी सिस्टम के आधार पर इसे एथीन कहते हैं। तो एथीन का सूत्र यदि n बराबर दो करते हैं, n बराबर एक तो होगा ही नहीं, यानी मेथीन होता ही नहीं है। C बराबर दो करें यानी C two H two into two four हो गया, तो सी टू एच फोर। यहाँ पर चूंकि एल्कीन में हम देखते हैं कि द्विबंध होता है कार्बन कार्बन परमाणुओं के मध्य, तो कार्बन कार्बन के बीच दो बंध लगा दिए और कार्बन और हाइड्रोजन के बीच सिंगल बॉन्ड हो गया। एक कार्बन एक हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है, एक कार्बन और एक हाइड्रोजन से सिंगल बॉन्ड से जुड़ा है। तो कार्बन की संयोजकता हो गई चार, दो तीन और ये चार, इधर भी दो तीन और ये चार। कार्बन जब आपस में सिंगल बॉन्ड से जुड़ते हैं तो उसे एल्केन कहते हैं, और कार्बन जब आपस में डबल बॉन्ड से जुड़े हैं तो वह एल्कीन परिवार के सदस्य माने जाते हैं। ऐसे ही हम सूत्रों को और आगे बढ़ाते जाएं। यदि n बराबर तीन करेंगे तो सी थ्री एच सिक्स होगा। यदि हम n बराबर चार करेंगे तो सी फोर एच एट होगा। यदि हम पाँच करते हैं तो सी फाइव एच टेन होगा। यदि छः करेंगे तो सी सिक्स एच ट्वेल्व होगा। अब यहाँ पर जो नाम है वो कैसे लिखा जाएगा? यदि हम C बराबर तीन करते हैं तो जो मूल रूप है या मूल भाग है वह तीन कार्बन परमाणु का है, जिसे हम प्रोप कहते हैं। चूंकि यह एल्कीन परिवार है तो इसका जो सफिक्स है अनुलग्न है वह ईन है, तो प्रोप धन ईन इसका नाम होगा प्रोपीन। ऐसे ही यदि कार्बन परमाणु की संख्या चार होगी तो ब्यूट इसका मूल भाग होगा, तो ब्यूट धन ईन क्या होगा? ब्यूटीन। यदि हम n बराबर पाँच यानी कार्बन परमाणु की संख्या पाँच लेते हैं तो n की जगह पर पाँच होगा, सी फाइव एच टेन यानी पेंट धन ईन इसका नाम होगा पेंटीन। यदि सी सिक्स एच ट्वेल्व है तो हेक्स धन ईन क्या होगा? हेक्सीन। हेक्स धन ईन हेक्सीन। यदि C बराबर सात है तो सी सेवन एच फोर्टीन होगा, तो यहाँ पर होगा हेप्टीन। ऐसे ही लगातार जब हम कार्बन परमाणु की संख्या बढ़ाते जाएंगे तो एक लंबी श्रृंखला हमें प्राप्त होगी, लेकिन किसी भी एक कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड अवश्य ही देखने को मिलेगा, तभी जाकर यह यौगिक बनता है। जैसे एक उदाहरण हम लेते हैं कि यदि हमें बनाना है सी फोर एच एट यानी कि ब्यूट धन ईन, जहां कार्बन परमाणु की संख्या चार है और हाइड्रोजन की संख्या आठ है, तो ब्यूट धन ईन होगा ब्यूटीन। तो जब हम यहाँ देख रहे हैं ब्यूटीन तो C H three फिर सी एच, फिर डबल बॉन्ड सी एच, फिर सी एच थ्री। तो यहाँ पर हमने बीच में लगाया डबल बॉन्ड। यदि हम चाहें तो इसे प्रारंभ में भी लगा सकते हैं, C H two double bond C H C H two C H three, यानी हम इस डबल बॉन्ड को दूसरे कार्बन के बाद भी लगा सकते हैं और इस डबल बॉन्ड को हम पहले कार्बन के बाद भी लगा सकते हैं, लेकिन जहाँ पर भी लगाएंगे वहाँ एक हाइड्रोजन हमें कम करना पड़ेगा, क्योंकि जो डबल बॉन्ड है वो कार्बन की चार संयोजकता उसको लेकर भी शामिल होती है। तो जैसे हम यदि यहाँ बनाते हैं C H two double bond C H C H two C H three, दोनों एंड में हम देख रहे हैं एक तरफ सी एच थ्री है और इधर वाले एंड में सी एच टू है, एक एच को हटा दिए। यदि हम यहाँ लिखते हैं C H three C H double bond C H C H three, तो यहाँ हम दोनों एंड में देख रहे हैं मेथाइल ग्रुप है और बीच में सी एच और सी एच के बीच में डबल बॉन्ड लगा है। तो ये भी ब्यूटीन है, ये भी ब्यूटीन है, लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक में हम देख रहे हैं कि वन ब्यूटीन है और दूसरे में हम देख रहे हैं टू ब्यूटीन है। अब ये वन और टू जो है वह यह बताता है कि वास्तव में जो डबल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन के बीच जो डबल बॉन्ड लगना है वह किस कार्बन के बाद लगा हुआ है। जैसे यदि हम वन ब्यूटीन कहते हैं तो निश्चित रूप से पहले कार्बन से जुड़ा हुआ डबल बॉन्ड है। जब हम टू ब्यूटीन कहते हैं तो दूसरे कार्बन से जुड़ा हुआ डबल बॉन्ड होगा, तो इसे हम टू ब्यूटीन कहेंगे। पहले से जुड़ा हुआ डबल बॉन्ड है तो वन ब्यूटीन कहते हैं। ऐसे ही जितने यौगिक हम एल्कीन के बनाते जाएंगे, चाहे हेप्टीन हो, ऑक्टीन हो, पेंटीन हो, तो सभी में हम डबल बॉन्ड को किसी भी एक कार्बन पर लिखते हैं। लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि वास्तव में यह कितने नंबर के कार्बन के साथ लिखा जाएगा। जैसे यदि तीसरे नंबर के कार्बन के बाद डबल बॉन्ड है तो तीन लिख के छोटा सा डैश लगाएंगे और जितने भी कार्बन परमाणु वाला वह यौगिक है वह नाम उसमें लिख दिया जाएगा। जैसे यदि हमें बनाना है हेक्सीन, तो यदि हमें छः कार्बन बना देना है, पहले हमने छः कार्बन बना दिया, उसके बाद डबल बॉन्ड को पहले के बाद भी लिख सकते हैं, दूसरे के बाद भी लिख सकते हैं, तीसरे के बाद भी लिख सकते हैं, कहीं पर भी हम डबल बॉन्ड लिख सकते हैं। केवल हमें नाम जब इसका लिखेंगे तो ये ध्यान देना पड़ेगा कि वास्तव में यह वन हेक्सीन है, टू हेक्सीन है, थ्री हेक्सीन है या फोर हेक्सीन है, यानी कौन से कार्बन से यह डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ है। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि एक लगातार एक ही जैसी श्रृंखला हमें प्राप्त हो रही है, क्रमबद्ध तरीके से ये भी आगे की ओर बढ़ रहा है, जैसा सूत्र में हमने देखा C N H two N. तो यहाँ पर हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं C two H four, C three H six, C four H eight, C five H ten, C six H twelve, C seven H fourteen, C eight H sixteen, C nine H eighteen, C ten H twenty. तो सभी में हम देख रहे हैं कि सी एच टू इकाई का अंतर है और सभी में 14 यूनिफाइड मास का अंतर देखने को मिलता है। तो यह भी एक सजातीय श्रेणी है, लेकिन यह एल्कीन की सजातीय श्रेणी है जिसमें एथीन से प्रारंभ होता है, प्रोपीन, ब्यूटीन, पेंटीन, इस तरह से वो आगे की ओर बढ़ता जाता है। इसी प्रकार से हम हाइड्रोकार्बन के असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का जो प्रकार है उसके अंतर्गत आने वाले एक और परिवार के बारे में जानेंगे, एल्काइन परिवार। यह जो एल्काइन परिवार है इसका जो सामान्य सूत्र होता है C N H two N minus two. यहाँ भी कार्बन की संख्या को हम एन के रूप में दर्शा रहे हैं और यहाँ एल्काइन परिवार को भी हम देखते हैं कि यहाँ भी शुरुआत जो है वो मेथाइन से नहीं हो रही है, इसकी शुरुआत भी एथाइन से ही होती है, यानी कि कार्बन परमाणु की संख्या दो से ही प्रारंभ हो रही है इस प्रकार के यौगिकों के लिए। अगर एक रखते हैं तो C N H two N minus two वाले सूत्र में यदि एन बराबर एक रखते हैं तो क्या आएगा सूत्र, वो हम देखेंगे। सी के नीचे वन किए, H two N minus two, तो two into one minus two, तो यहाँ दो में से दो घटाए मतलब ज़ीरो हुआ, तो सी एच ही प्राप्त होता है। तो सी एच नाम से कोई यौगिक प्रकृति में है ही नहीं, क्योंकि वो एग्जिस्ट ही नहीं होगा, क्योंकि कार्बन की संयोजकता चार होती है और सी एच यदि लिखते हैं इसका अर्थ है कि कार्बन और हाइड्रोजन के बीच में केवल सिंगल बॉन्ड है, यहाँ पर इसकी संयोजकता पूर्ण ही नहीं हो पा रही है, तो सी एच जो है वो प्रकृति में है ही नहीं। तो यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि इसकी जो शुरुआत है वो n इक्वल टू टू से ही हो रही है, यानी कार्बन परमाणु की संख्या दो से ही ये प्रारंभ होती है। तो हम प्रारंभ करेंगे कि पहला जो सदस्य है उसका सूत्र क्या होगा। तो यदि n बराबर दो करते हैं तो C N H two N minus two, तो C के नीचे दो करते हैं, H two into two minus two, तो सी टू एच टू इसका सूत्र होगा। चूँकि कार्बन परमाणु की संख्या दो है तो एथ हो गया इसका मूल भाग, और चूँकि एल्काइन में अनुलग्न के रूप में आइन लगा है तो एथ धन आइन इसका नाम होगा एथाइन। इसी प्रकार से यदि n इक्वल टू तीन करते हैं तो सी थ्री होगा, एच टू इंटू थ्री यानी कि सिक्स माइनस टू तो एच फोर होगा, तो सी थ्री एच फोर हुआ। तो यहाँ पर सी थ्री।
H four यानी कार्बन परमाणु की संख्या तीन है तो प्रोप हो गया इसका मूल भाग और आइन इसका अनुलग्न यानी कि सफिक्स हो गया तो इसका नाम हो जाएगा प्रोपाइन। सी थ्री एच फोर ये हो गया प्रोपाइन। तो सी थ्री एच फोर को जब हम आ, सूत्र के रूप में लिखते हैं या इसे हम संघनित सूत्र के रूप में लिखेंगे तो C H three C triple bond C H C H three C triple bond C H तो किसी भी एक जगह पर हम कार्बन कार्बन के बीच में त्रिबंध को दर्शा सकते हैं। यदि ब्यूटाइन बनाना है तो ब्यूटाइन बनाने के लिए यदि सी फोर करते हैं H two into four minus two तो सी फोर एच सिक्स होगा। यहाँ पर सी फोर एच सिक्स है तो जब इसके संघनित रूप को लिखते हैं तो C H three C H two C triple bond C H. तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि C और C के बीच में किसी भी एक जगह त्रिबंध लगाना है। यदि हम इसका नामकरण करें, जैसे C H three C H two C triple bond C H तो जहाँ पर हम ट्रिपल बॉन्ड या त्रिबंध लगाए हैं वहीं से नंबर देना प्रारंभ करेंगे श्रृंखला को। तो इसके लिए सबसे पहले हम नंबर देंगे सी एच को वन, फिर C two, C H two three और सी एच थ्री फोर। यानी हम यहाँ से प्रारंभ नहीं करेंगे, जहाँ ट्रिपल बॉन्ड हमें जल्दी से जल्दी मिल जाए, जहाँ पर हमें त्रिबंध कम से कम अंक देना पड़े, वहीं से हम उसे प्रारंभ करते हैं गिनना। तो वन टू थ्री फोर। तो चूंकि यहाँ पर कार्बन परमाणु की संख्या चार है तो इसका नाम होगा ब्यूट तो है ही और आयन भी है, लेकिन चूंकि हमें ये भी बताना है कि वास्तव में ये जो त्रिबंध है वह किस कार्बन पर जुड़ा हुआ है, तो यह पहले कार्बन पर जुड़ा है, तो इसका नाम होगा वन, छोटा सा डैश लगाएंगे और ब्यूट धन आयन यानी कि ब्यूटाइन। ऐसे ही यदि हमें और लंबे सदस्यों को बनाना हो, लंबी श्रृंखला बनानी हो ब्यूटाइन के बाद की, तो कैसे बनाएंगे, ये एक अभ्यास का प्रश्न है आपके लिए। तो हम यहाँ पर पाँच कार्बन वाला और छः कार्बन वाला एल्काइन कैसे बनाएंगे, चलिए जानते हैं। यदि हमें n बराबर फाइव करना है तो C five H two into five minus two, तो सी फाइव एच एट इसका सूत्र होगा। सी फाइव एच एट जब होगा तो हम लगातार पाँच कार्बन बना देंगे। किसी भी एक जगह पर आप ट्रिपल बॉन्ड लगा दीजिए, चाहे आपको पहले के बाद लगाना है, दूसरे के बाद लगाना है, तीसरे के बाद लगाना है, केवल आपको ध्यान रखना है कि ट्रिपल बॉन्ड हमने किस कार्बन के बाद लगाया है। जैसा कि हम यहाँ पर पहले कार्बन के बाद लगा देते हैं, तो यहाँ पर C H triple bond C फिर C H two, C H two, यहाँ पर हो गए टोटल चार और फिर सी एच थ्री। तो इस तरह से पाँच कार्बन हो गए, लेकिन ट्रिपल बॉन्ड लगाने के बाद हम देख रहे हैं कि पहले वाले कार्बन में C H triple bond C है, क्योंकि यह सी जो है अगली तरफ से हम देख रहे हैं सी एच टू से जुड़ा है, तो इस सी बीच वाले जो दूसरा नंबर का जो सी है वहाँ पर कार्बन की संयोजकता पूरी हो गई, तीन इधर और एक इधर, तो चार, तो यहाँ एच नहीं लगाए। तो पहले वाले एक एच, अगर हम एच परमाणु को गिनेंगे तो पहले कार्बन से जुड़ा हुआ एक एच है, दूसरे कार्बन पर एच नहीं है, तीसरे कार्बन पर हम दो देख रहे हैं तो एक और दो हो गया तीन, फिर तीसरे में हमने दो देखा, चौथे में फिर और दो देखेंगे तो तीन और दो पाँच, और उसके बाद लास्ट वाले में हम देख रहे हैं हाइड्रोजन की संख्या तीन हो गई, तो पाँच और तीन आठ। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि इसका जो सूत्र है, जैसा कि हमने पेंटाइन का सूत्र सीखा कि वास्तव में पेंटाइन का सूत्र होगा सी फाइव एच एट, तो पाँच तो है कार्बन और हाइड्रोजन को गिनने के बाद भी हमें आठ मिला, तो इसका सूत्र होगा सी फाइव एच एट और पेंट धन आइन, तो इसका नाम होगा पेंटाइन। इसी प्रकार यदि हम इसी ट्रिपल बॉन्ड को दूसरे कार्बन पर लगा के देखें, यानी इधर से हम प्रारंभ करेंगे तो पहले कार्बन को हम सी एच थ्री ही लिखेंगे, दूसरे कार्बन में सी ट्रिपल बॉन्ड सी कर देंगे, फिर सी एच टू और सी एच थ्री, ऐसा मतलब हम बढ़ाते जाएंगे तो एक लंबी श्रृंखला में प्राप्त होगी। बस हमें ये ध्यान रखना है कि हमें ट्रिपल बॉन्ड को किसी भी एक जगह लगाना है। यदि हम एक नॉर्मल एल्काइन की बात करते हैं, जैसे यदि हम हेक्साइन की बात करें तो सी सिक्स एच टेन इसका सूत्र होगा, कार्बन परमाणु की संख्या छः, तो H two into six minus two, तो यहाँ पर ट्वेल्व माइनस टू करते टेन आता है, तो सी सिक्स एच टेन इसका सूत्र है। तो छः कार्बन पहले बना दें, उसके बाद हम किसी भी, मान लीजिए हम तीसरे कार्बन के बाद त्रिबंध बनाते हैं, तो एक दो तीन के बाद हमने ती, तीन बंध बना दिया और उसके बाद हम तीसरे कार्बन के बाद चौथा, पांचवा, छठवां, फिर से तीन कार्बन बना देंगे। सभी तरफ हम बीच में तीसरे कार्बन के बाद ट्रिपल बॉन्ड बनाने के बाद इतनी संयोजकता हमें पूर्ण करनी है। इन सभी संयोजकताओं को पूर्ण करने के लिए हम हाइड्रोजन को लगा देंगे। केवल ध्यान रखना है कि जहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड लगा है वहाँ पर यदि कंप्लीट हो गया है, कार्बन की संयोजकता पूर्ण हो गई है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन लगाने की आवश्यकता नहीं होगी। लेकिन जहाँ जहाँ भी हाइड्रोजन की आवश्यकता है संयोजकता पूर्ण करने के लिए, वो लगा के हम पूरा जो ये संरचनात्मक सूत्र है इसे हम बना सकते हैं। तो पहला जो होगा ये सी के साथ तीन एच जुड़ेगा, दूसरे सी के साथ दो एच जुड़ता है, तीसरे में चूंकि तीन जुड़ गया है तो यहाँ पर एच नहीं जुड़ेगा, चौथे में भी एच नहीं जुड़ेगा, फिर पांचवे में सी एच टू होगा और छठवें में चूंकि लास्ट वाला है तो वहाँ भी तीन होगा। तो तीन और दो पाँच, और इधर भी पाँच और दो सात और तीन दस। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि सी सिक्स एच टेन बनता है। तो इसका नाम हो जाएगा, क्योंकि हेक्साइन है तो हेक्साइन तो होगा ही, लेकिन वास्तव में ये ट्रिपल बॉन्ड तीसरे कार्बन के बाद जुड़ा है तो इसका नाम होगा थ्री डैश हेक्साइन। ऐसे ही आप विभिन्न प्रकार के जो यौगिक हैं उन्हें बना सकते हैं, जैसे हेप्टाइन, ऑक्टाइन, नोनाइन, डेकाइन, ऐसे हम विभिन्न प्रकार की सजातीय श्रेणी बना सकते हैं। यहाँ भी आप देखिए कि यदि हम एक परिवार देखें, एक सजातीय श्रेणी देखें जिसमें दो क्रमबद्ध एल्काइनों के बीच या दो क्रमागत एल्काइनों के बीच अंतर को हम देखेंगे तो वो सेम होगा जैसा कि एल्केन और एल्कीन में होता है। यहाँ पर देखिए सी टू एच टू यानी एथाइन हो गया, सी थ्री एच फोर हो गया। यहाँ भी हम देख रहे हैं सी एच टू का अंतर है, फिर एक और सी एच टू का अंतर करके बनाएंगे तो सी फोर एच सिक्स होता है, फिर सी फाइव एच एट होगा, सी सिक्स एच टेन होगा। तो सब में हम देख रहे हैं कि C H two C H two का अंतर होता है। तो ये भी एक सजातीय श्रेणी को दर्शाता है। यह एल्काइन परिवार है जिसमें विभिन्न सदस्यों के बीच या दो क्रमागत सदस्यों के बीच सी एच टू इकाई का अंतर होता है और साथ ही साथ यहाँ पर चौदह यूनिफाइड मास अणुभार में अंतर देखने को मिलता है। हमने एल्केनों में पाए जाने वाली समन्वयता के बारे में जाना। अब हम एल्कीन और एल्काइन में पाए जाने वाली कुछ समावेता के बारे में जानेंगे। तो जो एल्कीन और एल्काइन है, इसमें हम देखते हैं कि कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड या कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड होता है। तो निश्चित रूप से यह जो डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड का स्थान है वह एक अलग-अलग यौगिक की पहचान का भी कारण बनता है। यदि हम यहाँ पर दो संरचनाओं को देखें, एल्कीन के उदाहरण को लेते हैं हम सबसे पहले, तो यदि दो उदाहरण देखते हैं जिसमें ब्यूट वन इन और ब्यूट टू इन बना हुआ है, जिसमें देखते हैं कि सी एच थ्री, फिर सी एच टू, फिर C H double bond C H two है। तो इस ब्यूटीन वन में या वन ब्यूटीन में या ब्यूट वन इन में ये तीनों एक ही यौगिक है। हम इसे नॉर्मल ब्यूटीन भी कहते हैं। पहले कार्बन से जुड़ा हुआ है तो ब्यूट वन इन भी कहेंगे, दूसरे से जुड़ा होगा तो ब्यूट टू इन भी कहेंगे, या इस वन और टू को हम प्रारंभ में भी लगा सकते हैं और अंत में भी लगा सकते हैं। तो कई तरीके होते हैं नामकरण करने के। तो अभी तो हम पहले देखते हैं कि वास्तव में ये जो डबल बॉन्ड है उसकी वजह से क्यों स्थान समावेता उत्पन्न होती है या स्थिति समावेता क्यों उत्पन्न होती है। तो यहाँ पहले उदाहरण में हमने ब्यूट वन इन देखा और दूसरे उदाहरण में हम देख रहे हैं कि जो डबल बॉन्ड है वह दूसरे कार्बन से जुड़ा है, तो ब्यूट टू इन बना।
ब्यूट टू इन के लिए जो संरचना बनाई गई है C H three C H double bond C H और ये हो गया सी एच थ्री। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पहले वाले और दूसरे वाली संरचना को यदि हम देखें तो दोनों का जो अणुसूत्र है वो सी फोर एच एट ही है, क्योंकि ब्यूटीन है तो सी फोर एच एट ही इसका अणुसूत्र होगा। लेकिन संरचनात्मक दृष्टि से ये अलग इसलिए हुआ क्योंकि पहले वाले संरचना में हम देख रहे हैं कि जो डबल बॉन्ड है, द्विबंध है, वो पहले कार्बन के बाद है और दूसरी वाली संरचना में जो डबल बॉन्ड है वो दूसरे कार्बन के बाद लगा है। तो ब्यूट वन इन और ब्यूट टू इन, तो ये जो दो अलग-अलग संरचना हमें देखने को मिलती है ये वास्तव में डबल बॉन्ड द्विबंध के स्थान परिवर्तन के कारण मिली है। तो ब्यूट वन इन और ब्यूट टू इन इसका नाम हुआ और ये भी एक प्रकार से संरचनात्मक समावयता ही है। दो अलग-अलग समावयवी यहाँ उत्पन्न हुए, ब्यूट वन इन और ब्यूट टू इन। दोनों के गुण अलग-अलग होंगे, केवल इनका अणुसूत्र एक समान होता है। तो यहाँ पर जो हम नामकरण इसका लिखते हैं तो देखिए लिखते समय हमने लिखा ब्यूट, एक छोटा डैश लगाते हैं ब्यूट के बाद ब्यूट, फिर लघु रेखा, फिर टू, फिर से लघु रेखा, इन। यदि दूसरी संरचना को हम देखें तो ब्यूट टू इन लिखने के लिए हमें बीच में दो बार लघु रेखा या डैश बनाना पड़ता है। ऐसे ही ब्यूट वन इन में ब्यूट वन इन, तो ब्यूट और वन के बीच एक लघु रेखा और वन और इन के बीच में फिर से एक लघु रेखा। तो ये जो दोनों नामकरण है, ये दोनों नामकरण करने की जो विधि है यह भी I U P A C system के आधार पर ही दिया गया है और पूरे विश्व भर में इसको मान्यता प्राप्त है। हम कहीं भी चले जाएं, ब्यूट वन इन या ब्यूट टू इन को लिखने का यही तरीका हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ इसी तरह के कई और यौगिकों के बारे में भी हम लिख सकते हैं। यदि हमें बनाना है पेंटीन वन, पेंटीन टू या pent one ene, pent two ene, pent three ene, ऐसा भी हम बना सकते हैं। सिर्फ हमें डबल बॉन्ड का जो स्थान है वह बदलना पड़ेगा और नामकरण करते समय पेंट और स्थान के बीच, स्थान की संख्या के बीच एक छोटी रेखा या हमें एक डैश लिखना पड़ेगा और उसके बाद फिर हम एक और डैश लगा के इन लिखते जाएंगे। तो इस तरह से स्थान डबल बॉन्ड का बदलेगा और यौगिक का नाम भी बदल जाएगा, यौगिक के गुण भी बदल जाते हैं। इसी प्रकार से स्थान समावयता या स्थिति समावयता एल्काइनों द्वारा भी दर्शाई जाती है। एल्काइन में हम एक उदाहरण लेते हैं, ब्यूट का ही उदाहरण लेते हैं, यानी कार्बन परमाणु की संख्या यदि चार है तो ब्यूटाइन बनेगा, ब्यूट धन आइन, तो इसका सूत्र होता है सी फोर एच सिक्स, जैसा कि हमने पहले भी पढ़ा। तो यहाँ भी हम देख रहे हैं कि यदि वन ब्यूटाइन लिखें और टू ब्यूटाइन लिखें, या फिर हम ब्यूट वन आइन लिखें, ब्यूट टू आइन लिखें, या ब्यूटाइन वन, ब्यूटाइन टू ऐसा भी लिख सकते हैं। तो इसका सूत्र कैसा होगा? यदि हम ब्यूट वन आइन लिखते हैं तो ब्यूट यानी चार कार्बन बना दिए, तो C H three C H two C triple bond C H, ये बन गया ब्यूट वन आइन। दूसरी ओर हम देख रहे हैं दूसरे कार्बन पर ट्रिपल बॉन्ड लगाना है तो C H three C triple bond C फिर सी एच थ्री, तो ब्यूट टू आइन हो गया।